Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Bappi दा के घर पर लगा सितारों का तांता। गुरुवार को होगा अंतिम संस्कार। 80 और 90 के दशक में भारत में डिस्को संगीत को लोकप्रिय बनाने वाले गायक संगीतकार bappi lahiri का कई स्वास्थ्य समस्याओं के बाद निधन हो गया है। उनका इलाज कर रहे एक डॉक्टर ने बताया कि bappi lahiri कल रात घर पर थे और अस्वस्थ थे, फिर उन्हें जुहू के एक अस्पताल में ले जाया गया, जहां उनका निधन हो गया। सिद्धार्थ मल्होत्रा ने दी श्रद्धांजलि। महान संगीतकार और पॉप संस्कृति गायक bappi lahiri जी को भावभीनी श्रद्धांजलि। भगवान उसकी आत्मा को शांति दे, परिवार को मेरी तरफ से संवेदना। और रत्न को खो दिया विवेक ओबेरॉय संगीत उद्योग ने आज एक और रत्न खो दिया है। मेरा व्यक्तिगत पसंदीदा गीत किसी नजर को तेरा है। फिल्म एतबार से जो मेरे पिता पर फिल्माया गया था, वास्तव में एक, एक भावपूर्ण गीत है जिसे लोग आज भी प्यार करते हैं। आपको हमेशा याद किया जाएगा हेमा मालिनी, bappi lahiri या बप्पी दा, जैसा कि उन्हें कहा जाता था। आधी रात के आसपास निधन हो गया। उन्हें उनके नए डिस्को संगीत और तेज नंबरों के लिए याद किया जाएगा जो उन्होंने फिल्मों में पेश किए, कुछ ऐसा जो पहले किसी ने नहीं किया था। उन्हें उद्योग और प्रशंसकों द्वारा बहुत याद किया जाएगा।